फ्रेंड्स, टाटा मोटर के अगस्त महीने के बिक्री के डेटा आ गए और यहाँ पर ये आंकड़े अनुमान से हमको बेहतर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इस बार बावन हज़ार यूनिट के आसपास की इसकी सेल्स रहने का अनुमान था, मगर यहाँ पर चौवन हज़ार एक सौ नब्बे यूनिट इस बार बेचे। तो यहाँ पर अनुमान से बेहतर हमको टोटल सेल्स का फिगर आता हुआ दिखाई दे रहा है और इसके अलावा साल दर साल तिरपन परसेंट के आसपास की हमें यहाँ पर जंप भी देखने को मिल रही है। तो आप यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स, पिछले साल अगस्त में पैंतीस हज़ार चार सौ बीस यूनिट बेचे थे, उसके सामने इस बार चौवन हज़ार एक सौ नब्बे यूनिट बेचे हैं। तो यहाँ पर साल दर साल हमें बहुत ही अच्छी जंप देखने को मिल रही है। और इसके अलावा कॉमर्शियल व्हीकल्स की बात करें तो पिछले साल सत्रह हज़ार आठ सौ नवासी यूनिट बेचे थे, उसके सामने इस बार उनतीस हज़ार सात सौ इक्यासी यूनिट है। और ये फ्रेंड्स आप यहाँ खास एक बात नोट करो, ये पिछले महीने से भी ज़्यादा है और पिछले साल से भी अच्छे। तो ओवरऑल यहाँ पर हमें छियासठ परसेंट के आसपास की साल दर साल जंप देखने को मिल रहा है और पच्चीस परसेंट के आसपास की मंथ ऑन मंथ जंप देखने को मिल रहा है। इसके अलावा पैसेंजर व्हीकल्स फ्रेंड्स आप देख सकते हो पिछले साल अट्ठारह हज़ार पाँच सौ तिरासी यूनिट थे, वो बढ़कर इस बार अट्ठाईस हज़ार अठारह यूनिट के आसपास आए। और पिछले साल ये फिगर फ्रेंड्स आप देख सकते हो इक्यावन परसेंट के आसपास की पिछले साल के मुकाबले यहाँ पर हमें जंप देखने को मिले। तो ओवरऑल यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त नतीजे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ एक खास बात नोट करने वाली है, पैसेंजर व्हीकल्स में जो पिछले साल 306 यूनिट इसने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बेचे थे, वो इस बार तीन गुना हो गए और 1022 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इसी महीने में बेचे। तो ये भी इसके लिए बहुत ही एंकरेजिंग है। और यहाँ पर खास बात फ्रेंड्स मैं बता दूँ कि इस शेयर को हमने बाय करने को बोला था बहुत बड़े टारगेट के लिए, तो अब वो टाइम नज़दीक आता जा रहा है जहाँ पर इसकी जो सेमीकंडक्टर रिलेटेड जो इश्यू है वो ख़त्म होने वाले अगले एक डेढ़ महीने में। तो उसके बाद इस शेयर में हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने की उम्मीद है। तो जो भी लोग इस शेयर को लेकर बैठे वो डेफिनेटली होल्ड करें, जिसके पास नहीं है वो करंट प्राइस पर इसको ले सकते हैं लॉन्ग टर्म व्यू के लिए, और इसके अलावा दिवाली तक के लिए भी इस शेयर को बाय किया जा सकता है।